ख्राम पंचायत नौगईयां मजराब बाजार पुर्वा पावर हाउस का सरकन जन्पत बहराईज में बिजली विभाग की घोर लापरवाही की कारण प्रती दिन बिजली के दार दूड कर गाउं के किनारे धान के खेत में अक्सर पड़े रहते हैं बिजली विभाग के कर्मचारी और अधिकारी इतने लापरवा हैं कि चाहे आदमी की जान जाये या जानवर की जान जाये उनके उपर कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला बिजली के तारों की हालत इतनी जरजर है जिसे आप स्वयम देख सकते हैं अगर बिजली के तार अतिशीक्र बदले नहीं गए और लाइन का रूट चेंज नहीं किया गया तो कभी भी कोई बड़ी दुर्गटना हो सकती है इसकी सम्पूर्ण जिम्मेदारी बिजली विभाग की होगी क्योंकि बिजली विभाग जान भूच कर ना तो तारों को बदल रहा है और ना ही इसके रूट को बदल रहा है कैसर गंज बिजली विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों को ना तो सरकार का खौफ है और ना ही मुख्यमंत्री का डर है न्यूस प्लस इंडिया के पत्रगार ने स्वयम इस प्रकरण की उच्छ तरिये जाच की मांग की है रिपोर्ट ताजुल हुसाइन कैसर गैंज सार इस समय भी गिरा पड़ा है लाइन आपके वह से कटी नहीं है अगर कोई हादसा हो जाता है तो इसका जिम्मेदार काउन है जिम्मेदार लाइन है लाइन लाइन जब कोई बीची चल रही है तो खराब और वो सब तो होगा ही उसमें जाने तो बात है लाइन जाएगी तो तूटेजी तूटेजी तो जो भी चीज़ें तो होगी उसके साथ मतलब पर्टजिन खराब होगी और आप यही बने बैठे हैं और लाइन पर्टजिन खराब होती है तो इसके विसमें आपका सोचना नहीं है कुछ आप जानते हैं कि इस तारों में कितनी जोड लगी हुई है हाँ मालूम है मुझे तो आप इसका रूट क्यों नहीं चेंज करते हैं तो बता तो रहे हैं अची अभी पर्टोजल भेजा गया है जब पास होगा तो हम करवा देंगे बता तो रहे हैं आपको यही चीज़ जब पर्पोजल पास होगा तब तार जोड़वाएंगे तार जोड़वाएंगे जो तार टोटे पड़े हैं खेत में तार जोड़ता है अगर टोड़ता तो जोड़ता नहीं तो यह पर्तदिन तूटता है पर्तदिन जोड़ता है पर्तदिन जोड़ता है तो इसलिए तो पांट उता तो करवाएंगे इसलिए तो बेजा गया पांट उता तो बता तो रहें आपको इस अच्छा ठीक है वह से मैं पत्रगार बोल ला हूं और आपने बताया है वह ठीक बताया है चलिए आपको आगे बढ़ाई जाएगी धन्यवाद आपको कि अगर अगर कि अगर आपको कि अगर आपको